हेलो दोस्तों, आपका अपने YouTube चैनल sailorhub में फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही अच्छी कंपनी और बहुत ही बड़ी कंपनी के बारे में। आज हम बात करेंगे NYK Lines के बारे में। बहुत दिन से कमेंट आए थे कि इस कंपनी के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाओ, इस कंपनी का ज्वाइनिंग का क्या PROCESS है और ये SALARY कितनी देती है, प्लस इस कंपनी के पास कितने वेसल हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में इसी कंपनी के बारे में हम बात करेंगे कि इस कंपनी में कैसे ज्वाइनिंग करना है, इस कंपनी के पास कितने वेसल हैं और SALARY क्या देती है अगर इस कंपनी में एज अ फ्रेशर ज्वाइन करते हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। गाइस NYK Line जो है वो वर्ल्ड की टॉप लिस्टेड कंपनियों में आती है वेसल और टनेज के मामले में। NYK Line जो है गाइस वो बेसिकली एक जापानीज ऑनरशिप मैनेजमेंट कंपनी है और इस कंपनी का जो हेड ऑफिस है गाइस वो Tokyo Japan में है। NYK Lines गाइस बहुत बड़ी कंपनी है और वर्ल्ड में सबसे ज्यादा गाइस आपको रोरो वेसल और बल्क कैरियर वेसल जो है वो इसी कंपनी के पास मिलेंगे। इस कंपनी के पास गाइस 800 प्लस वेसल हैं और आपको इस कंपनी के पास roro vessel, bulk carrier, container vessel, oil tanker, gas carrier और ऑफशोर वेसल मिलेंगे। और इस कंपनी के सभी वेसल गाइस अच्छे जीआरटी के हैं, बड़े-बड़े जीआरटी के वेसल हैं इस कंपनी के पास। और NYK Line जो है गाइस वो हर कंट्री से मैनिंग करती है, जैसे India, Philippines, Singapore, China, Bangladesh, Myanmar, Indonesia, Malaysia, Dubai, Thailand, Hong Kong, इन सब कंट्रियों से मैनिंग करती है। आपको इस कंपनी के वेसल पे गाइस हर कंट्री का क्रू मिलेगा। और इंडिया में इस कंपनी के गाइस 3 से 4 ऑफिसेज है, बट मेन ऑफिस जो है गाइस वो मुंबई में है, जहाँ से रिक्रूटमेंट का सारा PROCESS होता है। क्रू के साइन ऑफ से लेकर साइन ऑन तक का सारा PROCESS जो है गाइस वो मुंबई ऑफिस से होता है। और इंडिया में एक ऑफिस दिल्ली, चेन्नई और कोलकाता में इस कंपनी का है। NYK Lines गाइस बहुत ही बड़ी कंपनी और रेपुटेटेड कंपनी है वर्ल्ड की। आपको इस कंपनी के वेसल पे जो वो हमेशा मिक्स क्रू मिलेगा। ऐसा नहीं है अगर इंडियन है तो इंडियन मिलेंगे, ऐसा नहीं है, आपको हमेशा मिक्स क्रू मिलेगा इस कंपनी के वेसल पे। बट ज़्यादातर गाइज आपको इस कंपनी के वेसल पे फिलीपींस और इंडियन मिलेंगे। NYK Line जो है गाइज वो इंडियन क्रू को रेटिंग में बहुत कम लेती है। रेटिंग क्रू में गाइज आपको इस कंपनी के वेसल पे फिलीपीन क्रू मिलेगा, बट ऑफिसर लेवल में इंडियन क्रू को लेती है। और गाइज अगर आप इस कंपनी में एज अ रेटिंग ज्वाइन करना चाहते हो तो गाइज बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि ये कंपनी जो है वो इंडियन क्रू को रेटिंग में बहुत कम लेती है। ये कंपनी गाइज कम से कम जो 36 टू 48 मंथ का रैंक एक्सपीरियंस मांगती है। और अगर आपके पास कोई अच्छे कैप्टन का रेफरेंस है तो आप सीओपी के बाद इस कंपनी में ट्राई कर सकते हो। बट ये कंपनी जो गाइज वो रेटिंग वालों को जल्दी लेती नहीं है इंडियन को।
अगर गाइस कैप्टन के रैंक का आपका कोई अंकल या ब्रदर इस कंपनी में पाँच छः साल से काम कर रहा है तो वो गाइज आपका वायर रेफरेंस इस कंपनी में एज अ रेटिंग करवा सकता है, बट अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो। अदरवाइज गाइज अगर आप इस कंपनी में एज अ फ्रेशर जाते हो तो गाइज आपको ये कंपनी एज अ फ्रेशर नहीं लेगी। इस कंपनी में ज्वाइन करने के लिए गाइज आपके पास मिनिमम जो है वो 36 टू 48 मंथ का रैंक एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब जाके गाइज आप इस कंपनी में अप्लाई कर सकते हो, तब जाके गाइज आपको ये कंपनी हायर करती है। अदरवाइज गाइज ये कंपनी आपको एज अ फ्रेशर ज्वाइन नहीं देगी। और गाइज इस कंपनी की सैलरी की बात करें तो इस कंपनी में भी सैलरी बहुत अच्छी है। एवियोलर की सैलरी इस कंपनी में गाइस 1200 से 1600 डॉलर तक जाती है और ऑफिसर लेवल में भी गाइस बहुत अच्छी सैलरी है। कैप्टन की सैलरी इस कंपनी में गाइस चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार डॉलर तक जाती है। तो सैलरी के मामले में गाइस अच्छी है, मार्केट के हिसाब से इस कंपनी में सैलरी बहुत ही मस्त है गाइस। और NYK Line जो है गाइस वो एक ऑनरशिप मैनेजमेंट कंपनी है। इस कंपनी के पास गाइस बहुत ज़्यादा वेसल है। इस कंपनी के पास जो गाइस वो 800 प्लस वेसल्स हैं और इस कंपनी के न्यू बिल्ड वेसल पे गाइस आपको इंटरनेट भी मिल जाएगा। NYK Lines गाइस बहुत ही मस्त कंपनी है, बट इस कंपनी में गाइस एक ही प्रॉब्लम है कि आपको इंडियन फूड जो है बहुत कम मिलता है, क्योंकि इस कंपनी के वेसल पे ज़्यादातर जो है वो फिलीपींस शेफ होते हैं, तो गाइस वो इंडियन फूड बहुत कम बनाते हैं। तो आपको सिर्फ खाने की दिक्कत होती है इस कंपनी में कि आपको इंडियन फूड बहुत कम मिलता है। बाकी ओवरऑल गाइस बहुत अच्छी कंपनी है। और इस कंपनी की कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो गाइस इस कंपनी में क्रू लेवल के लिए जो है वो सिक्स मंथ का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है और ऑफिसर के लिए गाइस थ्री फोर मंथ का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है इस कंपनी में। तो कॉन्ट्रैक्ट भी गाइस बहुत अच्छा है इस कंपनी में। और गाइस NYK Line जो है वो स्पॉन्सर भी प्रोवाइड करवाती है तोलानी मैरीटाइम इंस्टीट्यूट से फॉर डेक क्रेडिट के लिए। और अगर गाइस आपको तोलानी मैरीटाइम इंस्टीट्यूट से स्पॉन्सर मिलता है NYK Lines का, तो गाइस ये एक अच्छा चांस है NYK Lines में ज्वाइन करने का। और गाइस आपको इसका स्पॉन्सरशिप अगर जॉब मिलता है तो इस कंपनी को छोड़ना मत, क्योंकि ये कंपनी गाइस लाइफ टाइम के लिए बेस्ट कंपनी है। इस कंपनी के पास बहुत से वेसल है, तो गाइस इस कंपनी में आपको बैक टू बैक ज्वाइनिंग मिलती रहती है। और इस कंपनी का गाइस वेटिंग पीरियड भी बहुत कम है as compare to other companies. और गाइज इस कंपनी में जो है वो यूएस वीज़ा मस्ट होता है, क्योंकि इस कंपनी के जो वेसल है गाइज वो वर्ल्ड वाइड सेल करते हैं, तो इस कंपनी में यूएस वीज़ा मस्ट होता है। अगर आपके पास है तो ठीक है, अदरवाइज कंपनी आपको खुद भी प्रोवाइड करवाती है। और गाइज NYK Line जो है वो अपने क्रू के ऑफिसर और क्रू लेवल के जो भी एडवांस कोर्सेज होते हैं वो गाइज खुद ही स्पॉन्सर करवाती है, अपने ही ऑफिस में करवाती है। और ओवरऑल मेरे हिसाब से गाइज NYK Line जो है गाइज बहुत ही अच्छी कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है। आपको इस कंपनी के वेसल पे वाईफाई मिलेगा और वर्ल्ड वाइड घूमने को मिलता है इस कंपनी में गाइज। तो मेरे हिसाब से गाइज अच्छी है, लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट कंपनी है। तो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना था। अगर गाइज आपको ये वीडियो हेल्पफुल और इंफॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.